मनमोहन सिंग की दूसरी पारी के साथ उद्योग जगतों को काफी उमीद थी कि आर्थिक सुधारों पर तेजी से कदम उठाये जाएंगे लेकिन ऐसा हुआ नहीं उल्टे एक पॉलिसी पेरलाइसिस की बात कही जाने लगी कि सरकार जो है वो फैसलार नहीं ले पा रही है प्रधानमंत्री का दावा है कि आथिक विकासदर साथ फीस दी छू रही है और देश सबसे तेजी से तरकी करने वाले मुलकों में एक है लेकिन सरकार के अपने आकड़े उनके दावे पर सवाल उठा रहे हैं ऐसे प्रोजेक्ट इनका बजट तेर सो करोर से उपर है बड़ी तादाद में रुके हुए है बुन्यादी धाचे से जुड़ी 566 योजनाओं में से 246 यानी करीब 43 फीस दी प्रोजेक्ट तैस समय से काफी पीछे है इनमें 103 प्रोजेक्ट दो साल से 5 साल तक लेट हो चुके हैं जबकि 35 प्रोजेक्ट ऐसे हैं जो 5 साल से भी ज्यादा लेट हो चुके हैं इस देरी की वजह से सरकार पर 1,19,201 करोर रुपे का अतरिक बोज पड़ा है भारत की कॉपरेट दुनिया परिशान है उसे जिन फैसलों का लंबे समय से इंतजार है वो अटके पड़े हैं सरकार डरी हुई है बागू फाइल आगे नहीं बढ़ा रहे मंत्री बड़े फैसले लेने से बच रहे हैं सरकार का कहना है कि आथिक विकासदर के लिए अंतराश्ट्रिय संकट सबसे ज्यादा जिम्यदार है लेकिन ये तस्वीर बताती है कि सरकार की अपनी जिम्यदारी भी कम नहीं दिल्ली से कैमरा परसन रमेश टिपाथी के साथ हिमान शुशेकर एंडी टीवी इंडिया